नमस्कार, मैं हूं नीलू। बात आज हम करेंगे रतन टाटा की। रतन टाटा के निधन के बाद उनकी करोड़ों की संपत्ति अब किसके पास जाएगी, कौन होगा इसका उत्तराधिकारी, इसी पर आज हम बातचीत करेंगे। अगर रतन टाटा की संपत्ति की बात की जाए तो दस हजार करोड़ की संपत्ति वो अपने पीछे अपने लोगों के लिए छोड़कर गए हैं और जो संपत्ति है वो उनके परिवार वालों को तो मिलेगी, लेकिन सबसे ज्यादा चर्चा इस बात की है, आपने देखा होगा सोशल मीडिया पर आ, रतन टाटा एक डॉगी के साथ अक्सर देखे जाते थे। उसका नाम है टीटो, जो उनका सबसे पसंदीदा आ, कह सकते हैं परिवार का सदस्य था और इसे वो बेहद प्यार करते थे। अब इसकी जिम्मेदारी को लेकर उन्होंने इस वसीयत में खास तौर पर एक बिल बनाया है जिसके हिसाब से टीटो की ताउम्र देखभाल की जाएगी। अब मैं आपको सिलसिलेवार तरीके से बताती हूं कि किसको कितनी संपत्ति इसमें दी गई है और कितनी संपत्ति अपने पीछे रतन टाटा छोड़कर गए हैं। रतन टाटा दस हजार करोड़ की संपत्ति छोड़ गए हैं, जिसमें से अलीबाग का बंगला, मुंबई के जुहू में दो मंजिला मकान है, 350 करोड़ की एफडी और टाटा सन्स में शून्य दशमलव आठ तीन प्रतिशत की हिस्सेदारी। आप समझ सकते हैं कितनी ज्यादा संपत्ति वो अपने पीछे छोड़ गए हैं। अपनी वसीयत लागू करने की जिम्मेदारी उन्होंने चार लोगों पर दी है। आ, इस बाग में 2000 वर्ग फुट बंगला है, मुंबई के जुहू में दो मंजिला मकान, 350 करोड़ रुपए की एफडी और टाटा ग्रुप की holding company holding company Tata and sons में जीरो दशमलव आठ तीन फीसदी हिस्सेदारी शामिल है। टीटो रतन टाटा ने पांच छह साल पहले उसे गोद लिया था और इसकी देखभाल की जिम्मेदारी उन्होंने अपने रसोइये पर डाली थी। कहते हैं कि जो रतन टाटा के रसोइये हैं वो काफी पुराने हैं, उनके रसोइये पिछले सत्ताईस अट्ठाईस साल से उनके साथ जुड़े हुए हैं। इसके अलावा बताया जा रहा है कि जब भी रतन टाटा बाहर जाते हैं, खास तौर पर अपने रसोइये और बटलर के लिए वो विदेशों से महंगे महंगे गिफ्ट लेकर आते थे। यानी उनके भी वसीयत में होने की बात सामने आ रही है, यानी रतन टाटा ने उनको भी बहुत कुछ दिया है। इसके अलावा रतन टाटा ने अपनी संपत्ति में अपने फाउंडेशन भाई जिमी टाटा, सौतेली बहन शिरीन और डिएना जीजी भाई, हाउस स्टाफ और अन्य लोगों को भी हिस्सेदार बनाया है। तो आप समझिए कि रतन टाटा ने किसी को भी नहीं छोड़ा जो उनके अपने प्रिय थे और जो प्रिय लोग थे उन सबको अपने जो संपत्ति है उसमें हिस्सेदारी दी है। लेकिन जिस टीटो की बात हम कर रहे हैं उसकी देखभाल उनका रसोईया करेगा और जब तक वो जिंदा रहेगा तब तक जो भी सुविधाएं उसे दी जाएगी वो उसे मिलेगी। देखिए, पहली बार ऐसा नहीं हो रहा है, विदेशों में अक्सर इस तरह की खबरें आती हैं कि जिनके अपने डॉगी हैं, जो उनको बेहद प्यार करते हैं, परिवार का सदस्य मानते हैं, अपने बच्चों की तरह मानते हैं, वो उनके लिए ज़्यादा छोड़कर जाते हैं, उनके नाम संपत्ति छोड़कर जाते हैं। लेकिन अगर भारत की बात की जाए, खास तौर पर रतन टाटा की वसीयत की बात की जाए, तो उन्होंने भी अपने प्यारे टीटो के लिए बहुत सारी संपत्ति छोड़ी है और अब यही संपत्ति जिस तरह से उसकी देखभाल होगी और जिस तरह से जब तक वो जिंदा रहेगा, जब तक जो भी सुविधा उसे मिलनी चाहिए वो मिलेगी, ये चर्चा का विषय बना हुआ है।